आज हम लोग बात करेंगे मुबाइल एडिक्शन या गजट एडिक्शन लेके अब लोग को पता है पिछले कुछ सालों से स्मार्टफोन इतना सस्ता हो गया जिसके लिए स्मार्टफोन बहुत ज़्याद़ पूपुलर हो गया और स्मार्टफोन का इतना सारे फिचर्स आग इन अफिशील डाइगनोस्तिक एंटिटी यह जो स्मार्टफोन एडिक्शन यह एक बीमारी है बोलके हमारा जो इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन आफ डिजीज है और डाइगनोस्तिक और स्टेटिस्टिकल मैनुएल एडिशन फाइफ जो है उसमें इसको माना गया है फ्रे में किया गया है वो हमारा e-station countries में किया गया है तो हम लोग को यह पता चला है कि excessive use of smartphone may affect the mental health of children and adolescents जैसे कि बहुत ज़्यदा video games देख लिया तो रात का नीम कराब हो सकता है बहुत ज़्यदा mobile phone या smartphone use करने से कोई बच्चा का cyber bullying भी हो सकता है even somebody may get addicted to mobile phone mobile phone से आप लोगों को porn addiction हो सकता है mobile phone से video game का addiction हो सकता है mobile phone से बहुत ज़्यदा online shopping का addiction हो सकता है यह सब बाते हमने psychological effect बता है अभी physical effect mobile addiction से क्या हो सकता है आज कल आप एक बहुत नहीं time आपको सुनाए में दे रहा है quarantine myopia बहुत ज़्यदा mobile या screen time use करने से यह चीज होता है आपको स्मॉल जर्ट जो है जहां से आप इसे करते आप टाइपिंग करते mobile phone में आपको arthritis हो सकता है pain हो सकता है आपको neck pain हो सकता है you may suffer from insomnia and even there is a term called nomophobia that means जब भी आपके पास mobile नहीं होता है आपका मन में anxiety हो जाता है मेरा mobile कहां है और एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जिसको हम लोग बोलते हैं कि आप facebook में status दिया अपना कोई story डाला है every 10 minutes you just go and check how many likes you have got how many comments you have got यह भी एक तरह का addiction होता है तो मेरा यह advice रहेगा कि use your screen time use your mobile phone very judiciously मैं आपको 4-5 tips दिऊंगा no phone in your bed no phone in your dinner table and you should keep a watch on your children which sides they are watching what they are surfing क्योंकि mobile phone एक दो धरी तलवार है it has got two sides एक तरफ mobile phone is very useful for online class mobile phone is very useful to keep in touch during this covid pandemic और दूसरा तरफ अगर आप mobile phone का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं अगर इसका गलत इस्तेमाल करते हैं तो इसके लिए आपको बहुत भारी लुक्सान उठाना पर सकता है तो friends be a role model अगर आप अपने बच्चे के सामने दिल में 4 गंटा 6 गंटा mobile use करेंगे तो your children will also learn it so be a role model give them time develop other hobbies and screen time should be limited thank you